हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले upcoming all new Mahindra Scorpio के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में अपन जानेंगे कि scorpio में क्या नए FEATURES आ रहे हैं, क्या इसका PRICE रहने वाला है और कभी लॉन्च होगी। दोस्तों साथ ही में अपन जानने वाले हैं कि scorpio और all new generation X U V seven double O में क्या डिफरेंसेज हैं, क्या इनमें FEATURES डिफरेंस रहने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि scorpio 2001 में लॉन्च हुई थी, जो सबसे पहले scorpio आई थी। उसके बाद जो नेक्स्ट जनरेशन अभी चल रही है 2014 में इसको वापस रिनोवेट किया गया था और इसके बाद 2018 में थर्ड Generation Scorpio आई थी और इसके बाद दोस्तों अब ये 2021 एंड में नई जनरेशन की scorpio आने वाली है। दोस्तों डिजाइन की बात करें तो पहले से ज़्यादा बिग साइज SUV लग रही है। दोस्तों बात करें New scorpio के FEATURES की तो आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं with D R Ls, L E D tail lamps मिल जाती हैं, Android Auto with Apple CarPlay, navigation system इसमें दिया गया है, automatic AC, reverse parking camera और रियर एसी वेंट्स इसमें दिए गए हैं। और साथ ही में दोस्तों आपको रेन सेंसिंग ऑटोमेटिक वाइपर मिल जाते हैं, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम इसमें दिया गया है जो कि XUV three W में अभी आ रहा है। इसके साथ ही दोस्तों आपको मल्टी ड्राइविंग मोड्स मिल जाते हैं। दोस्तों scorpio के किसी भी जनरेशन में अभी तक सनरूफ नहीं आया था, न्यू upcoming scorpio में पहली बार सनरूफ दिया जा रहा है। और साथ ही में आपको एम्बिएंट लाइटिंग मिल जाती है, स्मार्ट की with push start stop button. दोस्तों आपको बता दें कि अभी तक scorpio के एस इलेवन मॉडल में भी आपको स्मार्ट की नहीं मिलती है, लेकिन ऑल न्यू Mahindra Scorpio में आपको स्मार्ट की मिलेगी with push start stop button. और दोस्तों काफी सेफ्टी FEATURES इसमें दिए गए हैं, जैसे कि आपको इसमें सिक्स एयर बैग्स मिल जाएंगे, जो कि पुरानी scorpio में आपको सिर्फ टू एयर बैग्स मिला करते थे। और साथ में आपको hill hold assist, traction control with E S P, all four wheel disc brake आपको इसमें मिल जाते हैं, जबकि पुरानी scorpio में आपको सिर्फ फ्रंट व्हील डिस्क ब्रेक मिला करते थे। तो दोस्तों ये काफ़ी सारे चेंज इसमें हुए हैं। दोस्तों बात करें scorpio के इंजन ऑप्शन के बारे में, तो पहले आपको पुरानी scorpio में सिर्फ डीजल इंजन मिला करता था, लेकिन नेक्स्ट Generation Scorpio में आपको डीजल के साथ साथ पेट्रोल का भी ऑप्शन मिलने वाला है। दोस्तों पहला engine 2.2 litre M hawk diesel engine है, जो कि सिक्स स्पीड ट्रांसमिशन गियर के साथ आने वाला है, जो कि दोस्तों आपको 150 bhp की पावर देता है। दोस्तों दूसरा आपको इसमें पेट्रोल इंजन दिया गया है, जो कि 2.0 लीटर एम स्टेलिन पेट्रोल इंजन है और इसमें भी आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ऑप्शन मिल जाते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि यह पेट्रोल इंजन हाल ही में थार में भी दिया गया है, सेम इंजन आपको ऑल न्यू Mahindra Scorpio में देखने को मिलेगा। दोस्तों आपको बता दें कि ओल्ड Generation Scorpio में फोर बाई फोर ऑप्शन डिसकंटिन्यू कर दिया गया था, जबकि न्यू Generation Scorpio में फिर से आपको फोर बाई फोर ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करें upcoming scorpio और XUV seven W के बारे में, जो कि दोनों ही गाड़ी अभी तक लॉन्च नहीं हुई, लेकिन इन दोनों के FEATURES में कुछ डिफरेंसेस हैं जो कि scorpio में मिसिंग है, जैसे कि nine airbags XUV seven W में आपको मिलते हैं, थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा मिलता है, साथ ही में आपको टच स्क्रीन जो है 9.2 इंच की टच स्क्रीन XUV seven W में दी गई है, जबकि scorpio में आपको सिर्फ सेवन इंच की टच स्क्रीन मिलती है। तो दोस्तों ऐसे कुछ FEATURES आपको XUV seven W में देखने को मिलेंगे, जबकि न्यू Generation Scorpio में देखने को नहीं मिलेंगे। दोस्तों ये कुछ FEATURES हैं जो कि XUV seven W में दिए गए हैं और scorpio में नहीं दिए गए हैं। आपकी क्या राय है इस बारे में, क्या ये FEATURES scorpio में भी देने चाहिए थे? दोस्तों बात करें न्यू Generation Scorpio के लॉन्चिंग की, तो इसकी एक्सपेक्टेड लॉन्चिंग दिसंबर 2021 में होने है या फिर जनवरी 2022 में इसकी लॉन्चिंग होने वाली है। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि महिंद्रा XUV seven W Diwali के आसपास लॉन्च होने वाली है, जो कि अक्टूबर नवंबर 2021 में लॉन्च हो जाएगी। तो दोस्तों आप कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या आप scorpio के लिए वेट करेंगे या फिर कोई दूसरी SUV कार चूज करेंगे। दोस्तों आई होप आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि आपको ऐसे वीडियोस और मिलते रहें। Thanks for watching this video. जय हिंद।
अच्छा।